आज मैं आपको बताऊंगी डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए दो ऐसी टिप्स जो ऑलरेडी आप जानते हैं, लेकिन उसमें आप इम्प्रोवाइजेशन कैसे कर सकते हैं ताकि आपके ब्लड शुगर के लेवल्स और कंट्रोल में आए। सबसे पहली चीज़ है मॉर्निंग वॉक या फिज़िकल एक्टिविटी, जो लगभग सभी डायबिटीज़ पेशेंट्स को रेकमेंड किया जाता है। लेकिन इसमें हमें ध्यान रखने वाली बात ये होती है कि जब भी आप वॉक कर रहे हैं या कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं तो ये करते समय आपकी शरीर से पसीना आना ज़रूरी है। यदि स्वेटिंग अच्छे से नहीं होती है, पसीना ठीक से नहीं आता है, तो ऐसे में आपके ब्लड शुगर लेवल्स उतना कंट्रोल्ड नहीं होंगे। सो ऑलवेज मेक श्योर कि आप किसी भी तरीके की फिजिकल एक्टिविटी करें तो कम से कम आपका स्वेटिंग इंड्यूस हो। दूसरी चीज़ है आपके डिनर के टाइमिंग्स। अगर आप साढ़े सात बजे से, शाम को साढ़े सात बजे से पहले पहले डिनर करके फ्री हो जाते हैं तो नेक्स्ट डे के आपके फास्टिंग शुगर लेवल्स में भी आपको डिफरेंस नज़र आएगा। तो ये दो चीज़ें आप ध्यान रखिए, इससे आपको और बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे।